नीलाञ्जनसमाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामार्तण्डसम्भूतं तं नमामि शनैश्चरम्। नीलाञ्जनसमाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामार्तण्डसम्भूतं तं नमामि शनैश्चरम्।
प्रिय मित्रों, मैं आपका दोस्त Ganesh Avhad अब सभी मित्रों का आपके अपने YouTube channel Omtek Ki Duniya में हृदय से हार्दिक स्वागत करता हूँ। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखिए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए।
आमतौर पर शनिदेव को लेकर लोगों के मन में कई तरह की धारणाएं हैं, जबकि ऐसा नहीं है। जिस पर शनिदेव की कृपा हो उस व्यक्ति के लिए सफलता के सारे रास्ते खुल जाते हैं। शनिदेव लोगों को उनके कर्मों के हिसाब से फल देते हैं। शनिवार का दिन शनिदेव को समर्पित होता है। ऐसे में आज हम आपको शनिदेव के एक प्राचीन और प्रसिद्ध मंदिर के बारे में बता रहे हैं। इस मंदिर का नाम है शनि शिंगणापुर। यह भारत के महाराष्ट्र राज्य के अहमदनगर जिले में एक गांव में स्थित है। यह स्थान अहमदनगर शहर से लगभग 35 किलोमीटर की दूरी पर और साई नगर शिरडी से लगभग 75 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। प्रसिद्ध शनि शिंगणापुर मंदिर तक बाय रोड आसानी से पहुंचा जा सकता है, क्योंकि महाराष्ट्र राज्य मार्ग परिवहन महामंडल की बसें शिरडी, राहुरी, अहमदनगर, पुणे, वाशी और मुंबई आदि सहित महाराष्ट्र के सभी प्रमुख स्थलों से आसानी से उपलब्ध हैं। इसके अलावा कैब, टैक्सी और प्राइवेट वाहनों से शनि शिंगणापुर तक जा सकते हैं। शनि शिंगणापुर मंदिर ट्रेन के माध्यम से सभी प्रमुख शहरों से अच्छी तरह जुड़ा हुआ है। शनि शिंगणापुर का निकटतम रेलवे स्टेशन राहुरी है, जो 32 किलोमीटर दूर है। इसके अलावा मंदिर से Ahmednagar railway station 35 kilometre, Shrirampur railway station 55 kilometre और शिरडी रेलवे स्टेशन 75 किलोमीटर दूर है। मंदिर परिसर में पूजा सामग्री की कई सारी दुकानें हैं। इसके अलावा भक्त आवास, भोजन कक्ष, वीआईपी आवास, मंदिर समिति कार्यालय, मंदिर समिति के अध्यक्ष का स्वतंत्र कार्यालय, शनि शिंगणापुर ग्रामीण रुग्णालय आदि की स्थापना की गई है और एक भव्य मंडप कीर्तन और भजन के लिए स्थापित किया गया है। मंदिर परिसर में सुशोभीकरण का कार्य जोरों से चल रहा है। शनि शिंगणापुर रोड पर आपको पारंपरिक तरीके से बैल जोतकर कोल्हू से निकाला हुआ ताज़ा गन्ने का जूस जगह-जगह पर मिलेगा।
आइए दोस्तों जानते हैं शनि शिंगणापुर मंदिर का महत्व और इससे जुड़ी कुछ अन्य अहम बातें। इस मंदिर में काले रंग की मूर्ति है जो स्वयंभू है। यह मूर्ति पाँच फुट नौ इंच ऊंची है, साथ ही एक फुट छह इंच चौड़ी है। यह संगमरमर के एक चबूतरे पर स्थित है। यह धूम में विराजमान है। यहाँ शनिदेव अष्ट प्रहर धूप हो, आंधी हो, तूफान हो या जाड़ा हो, यह मूर्ति हर मौसम में बिना छत्र धारण किए खड़ी रहती है। इस मूर्ति के दर्शन करने हजारों लाखों भक्त हर दिन यहाँ आते हैं। जब शनिदेव की दृष्टि व्यक्ति पर शुभ होती है तो रंक को राजा बनते देर नहीं लगती। वहीं जब शनि की दृष्टि अशुभ होती है तो व्यक्ति राजा से रंक बन जाता है। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि यह ग्रह मूलतः आध्यात्मिक है। महर्षि पाराशर ने बताया कि जिस अवस्था में शनि होगा उसका फल वैसा ही होगा। शनिदेव को नवग्रहों में सर्वश्रेष्ठ कहा जाता है। श्री शनि देवता अत्यंत जाज्वल्यमान और जागृत देवता माने जाते हैं। शनि शिंगणापुर में हर वर्ग के व्यक्ति अपना माथा टेकता है। शनिवार के दिन जो भी अमावस आती है या फिर हर शनिवार को दूर दराज से भक्त शनि शिंगणापुर के दर्शन करने आते हैं। यहाँ पर शनिदेव की पूजा और अभिषेक किया जाता है। हर दिन सुबह चार बजे और शाम पाँच बजे इस मंदिर में आरती होती है। शनि जयंती के दिन जगह जगह से प्रसिद्ध ब्राह्मणों को बुलाकर लघुरुद्राभिषेक कराया जाता है। शनि शिंगणापुर गांव में करीब तीन हजार जनसंख्या है और यहाँ पर किसी के भी घर में दरवाजा नहीं है, साथ ही कुंडी और कड़ी भी घरों में नहीं है। यही नहीं, लोगों के घरों में अलमारी और सूटकेस जैसी चीजें भी नहीं हैं। लोगों का कहना है कि ऐसा शनि भगवान की आज्ञा से किया जाता है। लोग अपने घरों में किसी भी तरह की महंगी वस्तु, गहने, कपड़े, रुपये आदि के लिए डिब्बे या थैली का इस्तेमाल करते हैं। इस गांव में केवल पशुओं से रक्षा के लिए बांस का ढकना दरवाजे पर लगाया जाता है। शनि शिंगणापुर को विश्व स्तर पर एकमात्र गांव के रूप में जाना जाता है जहां घरों में दरवाजे और ताले नहीं लगाए जाते हैं। और सबसे दिलचस्प बात तो ये है कि गांव में चोरी भी नहीं होती है। यहां तक कि गांव में राष्ट्रीयकृत बैंकों की शाखा के भी दरवाजों पर ताले नहीं लगाए जाते हैं। ऐसी मान्यता है कि शनिदेव द्वारा सुरक्षित गांव में चोर चोरी नहीं कर सकते और जो कोई भी चोरी करने का प्रयास करता है उसे दैवीय दंड मिल जाता है। इस वीडियो को हम ईश्वर के चरणों में समर्पित करते हैं। आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो काफी पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए। धन्यवाद।